हेलो दोस्तों, मैं हूं शुभम श्रीवास्तव और आप सभी लोग का Antevasi Academy पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम लोग जो है TRIGONOMETRY पढ़ रहे थे, उसी क्रम में हम क्लास को आगे बढ़ाएंगे और आप लोग क्या आप लोग जो है उसके प्रॉपर नोट्स बनाते जाइएगा जिससे उसका रिवीजन अच्छे से हो पाए। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। थोड़ा एक चीज़ मैं बता दूं जो उस दिन मैंने बताया था उसी के क्रम में थोड़ा बताऊंगा। अगर ये बेस है, आधार, और ये परपेंडिकुलर है, लंब है, और ये हाइपोटेनस है यानी कि कर्ण है, तो हम इसका क्या फॉर्मूला होता है निकालने का? इसका होता है लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर। ठीक है, परपेंडिकुलर का स्क्वायर, बेस का स्क्वायर, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर। ठीक है, ये बात होती है। ठीक है, हमने आपको एक चीज़ ये भी बताई थी, अगर ये थीटा है तो साइन थीटा क्या होता है? पी अपॉन एच, यानी कि लंब बटे कर्ण। ठीक है, और कॉस थीटा क्या होता है? बेस बटे हाइपोटेन्यूज, आधार बटे कर्ण। ठीक, और tan थीटा क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस, लंब बटे आधार। ठीक ठीक, इतना आप लिख लीजिए। बताया भी था मैंने उस दिन बताया था, लेकिन मेरी आदत है बार बार बताने की, जिससे आप लोग को रिपीट होता रहे, आपके सबकॉन्शियस माइंड में चला जाए और एकदम अच्छे से तैयार हो जाए। ठीक है, क्योंकि <clears throat> मैंने आपसे बोला था मैं बेसिक्स पढ़ाऊंगा, इसलिए आप लोग जो लोग जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं उनको भी एकदम समझ में आना चाहिए, इसलिए मैं क्या करता हूँ बार बार बताता हूँ, जिससे आप लोग के दिमाग में सही से चढ़ जाए। ठीक है, ऐसा होता। ठीक है, हमने एक चीज़ और बताई थी, कॉसेक थीटा जो होता है वो क्या होता है? वन अपॉन साइन थीटा होता है। तो यहाँ पे हम कॉसेक थीटा क्या लिखेंगे, इसका वन अपॉन एक्स लिखेंगे तो क्या हो जाएगा? कर्ण बट्टे लंब हो जाएगा, यानी कि हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर। ठीक है, और कॉस थीटा क्या होता है? कॉस थीटा का वन अपॉन एक्स करके लिखेंगे तो क्या हो जाता है? सेक एक्स होता जाता है। जो कॉस थीटा होता है, cos theta into sec theta बराबर वन होता है, मैंने उस दिन बताया था। तो इसको भी हम ऐसे लिख सकते हैं, कैसे?
कर्ण अपॉन आधार, यानी कि हाइपोटेनियस अपॉन बेस। ठीक, टेन थीटा को हम लोग क्या लिख सकते हैं, tan theta into cot theta बराबर वन, उस दिन बताया था, इसलिए cot theta one upon x होता है टेन थीटा का। इसको भी क्या लिख सकते हैं, आधार बट्टे लंब, ठीक है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर। इतना तो मैंने उस दिन बताया था, लेकिन मैंने दोबारा इसलिए बता दिया क्योंकि आज की क्लास में काफ़ी कुछ क्वेश्चन उसी से रिलेटेड हैं और जो कुछ आइडेंटिटीज़ हैं वो भी इन्हीं से निकली हुई हैं, इसलिए मैंने इनको बताया, जिससे आपको फिर से रिवाइज हो जाए और सही से समझ में आए, इसलिए मैंने आपको बता दिया है। ये आप लोग नोट कर लीजिएगा, जिस लोग जिस भी बच्चे ने उस दिन ना नोट किया हो वो आज नोट कर ले और सही से प्रॉपर इसके नोट्स बना ले। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। देखिए ये भी जो अभी जो मैंने फिगर बताया है उसी का है क्या है, परपेंडिकुलर बेस और हाइट थीटा ये है। ये मैंने बताया कि ये आइडेंटिटी होती है, हाइपोटेनस का स्क्वायर बराबर परपेंडिकुलर बराबर बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। अगर हम क्या करें, इन दोनों पक्षों में, दोनों साइडों में एच से भाग कर दें तो क्या होगा, ये बन जाएगा। देखिए हमने अभी आपको क्या बताया कि परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस का होता है साइन थीटा और बेस अपॉन हाइपोटेनस का होता है कॉस थीटा। तो क्या मैं इसकी जगह पे साइन थीटा और इसकी जगह पे कॉस थीटा लिख सकता? तो इससे एक आइडेंटिटी निकल के आगे क्या कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन। ठीक, ये होता है, ये आइडेंटिटी है, इसको याद रखना। ठीक, जिन लोगों ने, जिनका मैथ्स बैकग्राउंड नहीं रहा है हाई स्कूल के बाद से, तो उनके लिए ये ज़्यादा अच्छा रहेगा, समझ लें अच्छे से। ठीक है, ये होता है कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। ये बात समझ में आ गई, क्या किया है मैंने, बस ये हाइपोटेनस से भाग किया है, तो एच स्क्वायर एच स्क्वायर और एच स्क्वायर, जब ये आ जाएगा तो इससे वन कट जाएगा और ये परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस को हम क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा, पीछे मैंने बताया है, और इसको बेस अपॉन हाइपोटेनस का क्या लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। उसी क्रम में ये भी है, तीन आइडेंटिटीज है, तीन से चार, वही हम आपको समझा रहे हैं। अगर मैंने इसको थीटा ही लिया है, ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है और ये हाइपोटेनियस है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, ये मैंने आपको बताया था हाइपोटेनियस का स्क्वायर बराबर perpendicular square square plus base का स्क्वायर। ठीक है, ये तो होता है, ये बेसिक जो मैंने बताया है होता है। अब इसमें क्या करेंगे, अगर इसका बेस का स्क्वायर मतलब बेस से अगर भाग कर दें, बी स्क्वायर से भाग कर दें, तो क्या हो जाएगा, एच स्क्वायर H square upon B square और बी स्क्वायर यानी परपेंडिकुलर स्क्वायर और बेस का स्क्वायर और प्लस वन हो जाएगा, वन हो जाएगा। देखिए क्या हम हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस को क्या लिख सकते हैं, sec theta, sec square theta, और परपेंडिकुलर अपॉन बेस को क्या लिख सकते हैं, टेन स्क्वायर थीटा, और इसको क्या लिख सकते हैं, प्लस वन। तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, sec square theta minus tan square theta बराबर वन। ये अपनी दूसरी आइडेंटिटी हो गई। ठीक ठीक, समझ गए। यहाँ पे माइनस होगा और ये यहाँ पे बराबर कर लेना, ठीक है। Sec square theta minus tan square theta बराबर वन, ठीक है। ये दूसरी आइडेंटिटी हो गई, समझ गए। ये याद आपको मेनली यही सब याद, ये याद रखनी है, ठीक है, जिससे कि आगे क्वेश्चन हम लोग को करने में दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तीन है तो मैंने तीन बताई थी, इसलिए देखिए ये क्या है, ये है परपेंडिकुलर, ये है बेस, ये है हाइपोटेन्यूज। ये अगर थीटा है, अगर ये थीटा है तो, अगर ये थीटा, अगर इस यहाँ थीटा मान लेंगे, देखिए एक और चीज़ होती है, थीटा मानने से भी होता है। अगर इसको थीटा मान रहे हैं तो ये परपेंडिकुलर है, लेकिन अगर आपने इसको थीटा मान लिया तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक है। फिर ये बेस हो जाएगा और ये हाइपोटेन्यूज तो रहेगा, ठीक। हमने इसको थीटा माना है तो क्या करेंगे, हाइपोटेन, मैंने मैंने अभी बताया था हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर बराबर परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, ठीक है, ये होता है। अब क्या करेंगे, इसमें क्या करेंगे, परपेंडिकुलर का स्क्वायर का भाग कर देंगे। जब भाग करेंगे तो क्या आएगा, एच अपॉन पी स्क्वायर बराबर B square upon P square, B square upon, देखिए ये और ये कट जाएगा तो क्या आ जाएगा, क्या हम कर्ण बटे लंब यानी कि हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर को कॉस स्क्वायर कॉस थीटा लिख सकते हैं, हाँ लिख सकते हैं। तो यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा आ जाएगा और ये वन हो जाएगा, और बेस अपॉन परपेंडिकुलर को कॉट स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। तो इससे क्या याद रखेंगे, cosec square theta minus cot square theta बराबर वन होता है, ठीक। अभी ये सब याद कर लेना क्योंकि आगे हम इसी से क्वेश्चन सॉल्व कराने वाले हैं और S S C C G L, C H S L, C P O और बहुत सारे एग्जाम्स में ई पी एफ ओ के एग्जाम आए हुए हैं, बहुत सारे जो भी स्टेट एग्जाम जिस जिनमें भी अलजेब्रा पूछी जाती है, बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं, ठीक है। अच्छे क्वेश्चंस हैं इसलिए पूछे जाते हैं। तो ये सब आप याद जरूर रखें क्योंकि इसके बिना क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा, तो आप लोग याद कर लीजिएगा। क्या एक तो ये बताया, दूसरा कौन सा बताया, एक ये बताया sine square theta plus cos square theta बराबर वन, और दूसरा क्या बताया, sec square theta minus tan square theta बराबर वन। ये तीन हो गए, ये तीनों आपको याद रखने हैं, ठीक है, ये तीनों आपको याद रखने हैं। लिख लीजिएगा, अच्छे से लिख लीजिएगा, ठीक है, नोट कर लीजिए सभी लोग।
चलिए आगे चलते हैं, बाकी वीडियो पॉज करके आप लोग लिख लीजिएगा। अब देखिए जो मैंने अभी आपको आइडेंटिटीज बताई हैं उन्हीं पे बेस्ड क्वेश्चन ऐसे आते हैं, इस तरीके से आते हैं और ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। I think C H S L में लास्ट ईयर ऐसा क्वेश्चन पूछा भी गया था, sine theta plus cos theta का था, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने की कोशिश करिएगा एक बार, देखते हैं आप लोग सॉल्व कर ले जाते हैं कि नहीं, ठीक है। चलिए सॉल्व करिएगा, आंसर आ गया, आंसर आ गया हो तो कमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा कि इसका आंसर आ गया है, ठीक है। देखिए मैंने भी आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया था अभी sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होता है, वन। ये तो अपनी आइडेंटिटीज है, इस ये तो हमारे पास आइडेंटिटीज है, ये होता है, ठीक है, ये सबको पता होना चाहिए। ये हम लोग को दिया हुआ है, ये हम लोग को दिया हुआ है, क्या करेंगे, ये हम लोग को दिया हुआ है, इसको यहाँ लिख लेते हैं इस side, sine theta plus cos theta बराबर सेवन बाई फाइव। हमें इससे पूछा है कि sine theta into cos theta का मान क्या होगा। क्या करेंगे, सिंपली इसका स्क्वायर कर दो, क्योंकि हमारे पास दिया हुआ है, ये बेसिक आइडेंटिटीज होती हैं। अगर हम स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, sine theta plus cos theta का स्क्वायर क्या होता है, sine square theta plus cos square theta plus two sine theta cos theta, ठीक, ऐसा होता है। ऐसे इसको एक्सपेंड करेंगे फॉर्मूले को तो ऐसा आएगा। देखिए sine theta plus cos theta हमें दिया हुआ है, ये हमको दिया हुआ है, तो यहाँ पे हम क्या वैल्यू रख देंगे, सेवन बाई फाइव का स्क्वायर, ठीक। और ये क्या होता है, sine square theta plus cos square theta one होता है, ये हम लोग को बेसिक आइडेंटिटी से पता है, तो यहाँ पे हम लोग वन रख देंगे और plus two sine theta cos theta, ठीक। चलिए इधर सॉल्व करते हैं, इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा, forty nine upon twenty five और ये वन और plus two sine theta cos theta, ठीक। इसको इस साइड लाएंगे सॉल्व करने के लिए, तो ट्वेंटी फाइव माइनस वन बराबर two sine theta cos theta, ठीक है। इसको जल्दी सॉल्व कर लिया कि दिमाग में सॉल्व कर लेंगे जल्दी अच्छा रहेगा, स्पीड बढ़ेगी। एक बात याद रखना, जैसे ऐड है, मल्टीप्लिकेशन है और सब्ट्रैक्शन है, ये सब अपने दिमाग में करिएगा, ज़्यादा अच्छा लगेगा, आपको प्रैक्टिस पड़ जाएगी। तो जो भी कैलकुलेशन है जो बताते हैं कि ये करिए वो करिए, उससे आपका क्या होगा, कैलकुलेशन तेज़ हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम two sine theta अभी तो हम कर रहे हैं, कुछ क्लासों के बाद हम भी नहीं करेंगे, डायरेक्ट लिख दिया करेंगे। तो twenty four upon twenty five, इसमें घटाएंगे तो twenty four upon twenty five sine theta cos theta, sine theta cos theta आ जाएगा। इस टू से इसमें डिवाइड कर देंगे तो क्या आ जाएगा आंसर अपना, ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी फाइव बराबर साइन थीटा कॉस थीटा। ठीक, ये अपना आंसर आ जाएगा। ठीक है, समझ में आया? हमने क्या किया है, बस ये वाली आइडेंटिटीज हमें याद होनी चाहिए, इससे सॉल्व होगा क्या, sine square theta plus cos square theta बराबर वन। ठीक है, तो हमने क्या किया, इस वाले इस, इस वाला जो हमें दिया हुआ है, जो पहले से क्वेश्चन में गिवन है, उसका स्क्वायर कर दिया तो क्या आ जाएगा, इसकी वैल्यू दी sine theta plus cos theta की seven by five, sine square theta plus cos square theta plus two sine theta cos theta, और ये होता है वन। बस बाकी सॉल्व कर लिया, बाकी आपके सामने ऐसे सॉल्व करना है। ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलते हैं आगे, इसको बताते हैं, एक बार इसको सॉल्व करते हैं, वाला भी दूसरे वाले पैटर्न पे है वो बताएंगे। इसको सॉल्व करते हैं, हमने एक आपको बता दिया, हम चाहते हैं कि आप दूसरा वाला आप सॉल्व करिए। एक मिनट, ये नोट कर लीजिए आप, क्वेश्चन सॉल्व करिए खुद से, इसको सॉल्व करिए। फिर मैं आपको एक तरीका और बताऊंगा, वो जब आप मतलब जब थोड़ा दिन हो जाएगा या प्रैक्टिस अच्छे से कर लेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए एक ट्रिपलेट्स होते हैं, ठीक है, मतलब कि ट्रिपलेट्स होते हैं, उनसे भी हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, देखिए ये तो तरीका हमने आपको बता दिया है, मैं मुझे जस्ट याद आ गया तो आगे मैं उसको यूज़ करूँगा कई जगह पे, इसलिए मैं यहीं से बता के चल रहा हूँ। ये मान लीजिए थीटा है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है। ट्रिपलेट होते हैं ऐसे थ्री फोर फाइव, हम्म, इस टाइप से, ठीक है। तो इस टाइप से होते हैं, याद करना। इनको कभी-कभी ऐसे भी लिख सकते हैं, सिक्स एट टेन भी लिख सकते हैं। हमने इसको लिया है, इस वाले ट्रिपलेट को लिया है। देखिए रख के देखते हैं, साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण, यहाँ की तीन बटे पाँच, और प्लस कॉस थीटा क्या होता है, आधार बटे कर्ण, यानी कि चार बटे पाँच, यानी कि कितना हो गया सेवन बाई फाइव। देखिए ये सेटिस्फाई कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है, यानी कि यही ट्रिपलेट्स की, ट्रिपलेट की वैल्यू इसमें रखी गई है। तो सीधा सीधा यहाँ पे रख देंगे क्या, साइन थीटा क्या होता है, थ्री बाई फाइव, और कॉस थीटा क्या होता है फोर बाई फाइव। ये देखिए आ गया, क्या आ गया ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी फाइव, ठीक। ऐसे भी कर सकते हैं, अगर आपको ट्रिपलेट्स याद है ट्रिपलेट रख सकते हैं, काफ़ी अच्छा टाइम टाइम बचाता है आपका। ये सब सॉल्व करने से बचेंगे आप। अगर ये वैल्यू आपको याद है तो आप तुरंत इसको इस पर ऐप पुट कर सकते हैं। आगे भी मैं बताऊंगा, इससे रख के आगे भी बताऊंगा, लेकिन मैंने यहीं से शुरुआत कर दी जिससे आप लोग को समझ में आए, ठीक है, जिससे आप लोग को समझ में आए। देखना, चलिए आगे चलते हैं। ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन आप लोग ज़रा सॉल्व करिए। एक मैंने अभी बताई एंटी शायद इसमें लगेगी, हाँ लगेगी लगेगी, लेकिन पहले हम लोग लॉन्ग मेथड से, जिस मेथड से लॉन्ग मेथड क्या है, जिससे बेसिक मेथड से उससे करेंगे। कैसे, मैंने बताया था आपको sine theta plus cos theta का स्क्वायर क्या होता है, sine square theta plus cos square theta plus two sine theta cos theta. यहाँ पे इसकी वैल्यू रख देंगे, क्या आ जाएगा सेवनटीन बाई थर्टीन का स्क्वायर, और ये क्या होता है sine theta square plus sine square theta plus cos theta क्या होता है वन होता है, और ये two sine theta sine theta cos theta. Two sine theta cos theta की वैल्यू क्या आ जाएगी, इसको लिखेंगे टू एट्टी नाइन, स्क्वायर याद होनी चाहिए, वन सिक्सटी नाइन, थर्टीन का क्या होता है वन सिक्सटी नाइन, सेवनटीन का ये, और इस माइनस को इस साइड लाएंगे तो ये माइनस का वन हो जाएगा, और ये two sine theta cos theta, यानी कि अपने पास two sine theta cos theta की वैल्यू क्या आ गई, इसको जब इसमें माइनस करेंगे तो क्या बचेगा जीरो टू और one, one twenty upon one sixty nine, यानी कि, और इस टू से जब इस टू, चलो टू से नहीं मल्टीप्लाई करते क्योंकि हमको बनाना भी पड़ेगा। तो देखिए क्या होता है, हमको निकालना ये, यानी कि इस हमको ये वैल्यू निकालनी है। क्या करेंगे, sine theta minus cos theta का स्क्वायर क्या होता है, sine square theta plus cos square theta minus two sine theta cos theta, ठीक है। ये हमें वैल्यू निकालनी है इसलिए इसको ऐसे ही रखने देंगे। और sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है, ठीक है। माइनस, यहाँ हमने वैल्यू निकाली है, यहाँ हमने वैल्यू निकाली है two sine theta cos theta की, यहाँ पे पुट कर देंगे one twenty upon one sixty nine. जब इसको सॉल्व करेंगे, ये ऊपर ले जाएंगे तो फोर्टी नाइन बचेगा, इसमें माइनस करेंगे one sixty nine minus one twenty करेंगे तो फोर्टी, फोर्टी नाइन बचेगा और वन सिक्सटी नाइन बचेगा, ठीक है, वन सिक्सटी नाइन बचेगा। तो ये क्या होगा, sine theta minus cos theta का स्क्वायर। अब इसको स्क्वायर को उधर ले जाएंगे तो रूट में आ जाएगा, तो root twenty nine, sorry root forty nine upon one sixty nine क्या हो जाएगा, सेवन बाई, इसका आंसर क्या आ जाएगा सेवन बाई थर्टीन।
ठीक, ये आंसर आ गया। ठीक है, समझ में आया? हमने वैल्यू जो प्रॉपर तरीका जो है बस इसकी वैल्यू उठा के वहाँ पे रखनी थी और देखिए अपना आंसर आ गया। अब मैंने जो पहले बताया वो कैसे कर सकते हैं, बेसिक, बेसिक आइडेंटिटी से क्या कर सकते हैं, क्या बोला था, पाँच बारह तेरह, इसको ले लेते हैं। क्या होगा, साइन थीटा क्या होता है, लंब बटे कर्ण, यानी कि पाँच बटे तेरह, यानी कि फाइव अपॉन थर्टीन, और कॉस थीटा क्या होता है, ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, यानी कि बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो क्या हो गया, देखिए सेवनटीन बाई थर्टीन आ गया, यानी कि ये जो आइडेंटिटीज की वैल्यू है यही हमको यहाँ पे रखनी। तो साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू रख दो, यानी कि five upon thirteen minus twelve upon minus twelve upon thirteen, तो ये माइनस का सेवन बाई थर्टीन आ रहा है, माइनस का सेवन बाई, यानी कि इसको हमें क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा वैल्यू इधर, ये थीटा नहीं लेकर उन्होंने थीटा ये लिया, इसलिए कुछ नहीं, हमको क्या करना है, बस देखो ये चलता रहता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसमें क्या है, अब हम ये वैल्यू जो फाइव मैंने इधर ली थी वो इधर ले लेंगे, बेस फाइव ले लेंगे, इसको ट्वेल्व ले लेंगे, तो बात वही पड़ेगी। देखिए फाइव अपॉन ट्वेल्व अपॉन, ये ट्वेल्व अपॉन थर्टीन हो जाएगा, क्या साइन थीटा लंब बटे कर्ण होता है, और कॉस थीटा आधार बटे तेरह हो जाएगा, तो सत्रह बटे पंद्रह ही आएगा। और ये क्या हो जाएगा, जिससे कि इस प्लस वैल्यू आएगी, तो ये क्या हो जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा, कैसे, साइन थीटा लंब बटे कर्ण और आधार बटे कर्ण, यानी कि बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, ये आ जाएगा सेवन बाई थर्टीन आंसर आ जाएगा। इस तरीके से भी हम लोग कर सकते हैं। ठीक है, ये, ये भी तरीका समझ में आया होगा आपको, वो भी तरीका समझ में आएगा। वो तरीका थोड़ा फास्ट है, जब आप थोड़ा बहुत क्वेश्चन कर लेंगे तो अपने आप आपको वो भी आएगा, लेकिन ये भी करके रहिए, रखिएगा, क्योंकि क्या होता है कई क्वेश्चंस ऐसे ही सॉल्व होते हैं। चलिए आगे चलते हैं। चलिए अभी मैंने जो बताया है आपको बेसिक एंटी वही लगेगी, बस इसको तो क्या किया गया, क्वेश्चन को थोड़ा सा अपग्रेड किया। मैंने आपसे कहा था ना धीरे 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 आपको अच्छे लेवल पे लाना है, तो क्वेश्चंस भी धीरे धीरे बढ़ाते हैं, इसलिए अगला क्वेश्चन उसी क्रम में है। जरा बताइए कि क्या होगा ये, इसका आंसर क्या होगा। थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, सॉल्व खुद से करिएगा, जब तक आप खुद से सॉल्व नहीं करेंगे आपको मैथ्स नहीं आएगी, इसलिए आपको खुद सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है, कोशिश करिए, जब नहीं आए तब देखिए, तब फिर देखिए, ऐसे आपको सोल्यूशन अच्छा लगेगा और समझ में भी ज़्यादा आएगा। ठीक है, सिर्फ वीडियो देखने से मैथ्स कभी नहीं आती, सिर्फ अगर आप सोचे कि मैं वीडियो देखता रहूँ उससे कुछ नहीं आएगा, खुद भी करते रहिए तभी आएगा। वीडियो देखिए दो बार, तीन बार, चार बार, जितनी बार हो रिवीजन करते रहिए, जिससे कि आपका इम्प्रूवमेंट बहुत तेज़ी से होगा। ठीक है, खासकर फ्रेशर्स को बता रहा हूँ मैं, वो दो तो वो तो कम से कम दो बार तीन बार वीडियो देखा करें, जिससे क्या होगा उनको जल्दी से समझ में आएगा, जल्दी से नॉलेज, क्योंकि उनका कंपटीशन पता किन लोगों से है, उनका कंपटीशन किन लोगों से, आप बात ही समझ लीजिए, जो दो बार तीन बार चार बार मेंस दे चुके हैं या फिर कई एग्ज़ाम तीन चार साल से तैयारी कर रहे हैं। तो आप लोग के लिए तो यही है कि आप जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, ज़्यादा से ज़्यादा बार समझिए, जो चीज़ नहीं आ रही है उसे फिर समझिए, फिर वीडियो देखिए, जिससे कि आपको जल्दी समझ में आए, ठीक है। मोस्टली तो यही होता है कि हर एग्जाम में मैंने देखा है फोर्टी से लेकर सेवेंटी परसेंट लोग वो लोग फॉर्म भरते हैं जो लोग कहीं ना कहीं सेलेक्ट होते हैं। तो आपका कंपटीशन देख रहे हैं आप किस लोगों से है, किन लोगों से है, मतलब किन लोगों से है कंपटीशन, ये आप समझ लीजिए आपको मेहनत किस लेवल की करनी है। इसलिए आप लोग समझ के रखिए और जल्द जल्दी से प्रैक्टिस करते रहिए और वीडियो देखते रहिए, ठीक है। देखिए ये क्वेश्चन देखिए सॉल्व करिएगा, आंसर दे दीजिएगा कमेंट में, और ये भी बता दीजिए वीडियो आप लोग को कैसा लग रहा है, ठीक है। देखिए ये क्या है, ये, ये एक बार हम इसको A square theta minus B square theta वाला फॉर्मूला याद है आप लोग को, वैसे ही इसको रख के देखते हैं। देखो क्या इसको, क्या हम इस वाले को हम क्या ऐसे लिख सकते हैं, cos square theta minus sine square theta और cos square theta plus sine square theta. कैसे, वो फॉर्मूला नहीं था अलजेब्रा में अभी मैंने कुछ दिन पहले बताया था क्या, ए प्लस बी और ए माइनस बी, उस वाले फॉर्मूले से इसको हम, ये हमको मिल जाएगा। तो क्या होगा, cos square theta minus sine square theta, इसको ऐसे लिख रहे हैं। अब ये बताइए cos square theta plus sine square theta क्या होता है, वन होता है, और इसकी वैल्यू हम लोग को पहले से दी हुई क्या, टू बाई थर्टीन, ठीक। तो यानी कि इसकी वैल्यू क्या हो गई, cos square theta minus sine, cos square theta minus sine square theta two by thirteen. बस सीधा सीधा यही आपको दिया हुआ, इसकी वैल्यू रख दीजिए आप two by thirteen plus one, यानी क्या जाएगा पंद्रह बटे तेरह आंसर आ जाएगा। थोड़ा सा दिमाग लगाना है, थोड़ा सा समझना है, उसके बाद आंसर आपके सामने होगा, ठीक है। ये समझ गए तो आगे बढ़ते हैं। अच्छा हाँ, चलिए वो जो मैंने पीछे भी क्वेश्चन आपको नहीं बताया था वो अब बताते हैं, जिससे कि ज़्यादा समझ में आएगा, एक प्रॉपर तरीका तरीके से बताएंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए ये एक आइडेंटिटीज होती है, इसको याद रखना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, उनसे पूछा है इसका मान क्या होगा, तो ये याद करके चलेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। जो मैं अभी बताऊंगा लास्ट में वो याद करिएगा, वो ज़्यादा फायदा करेगा। देखिए क्या करेंगे, ये ये दिया हुआ है क्या, A sine theta plus B cos theta बराबर सी, हमें ये निकालना है A cos theta minus B sine theta बराबर क्या होगा। हमने मान लिया डी होगा, हमने मान लिया डी होगा। तो क्या करेंगे, इसका स्क्वायर कर देंगे फर्स्ट वाले इक्वेशन का और दूसरी वाली इक्वेशन का स्क्वायर कर देंगे, उसके बाद पहली वाली और दूसरी वाली इक्वेशन को जोड़ देंगे। कैसे, देखो A square Sine square theta plus B square cos square theta plus two A B sine theta cos theta और सी स्क्वायर। ठीक, दूसरी वाली इक्वेशन का करेंगे A square cos square theta plus B square sine square theta और माइनस का टू ए बी। चलिए देखिए क्या हुआ, हमने पहली इक्वेशन का स्क्वायर किया तो A square sine square theta B square cos square theta plus two A B sine theta cos theta बराबर सी स्क्वायर हो गया। ठीक है, और दूसरी वाली इक्वेशन का स्क्वायर किया तो A square cos square theta plus B square sine square theta minus two A B sine theta cos theta हो गया और बराबर ए स्क्वायर। मैंने कहा था पहली इक्वेशन और दूसरी इक्वेशन को जोड़ देंगे हम लोग, तो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ये और ये कैंसिल आउट हो जाएंगे। ठीक है, और ये दोनों एंटीज आएंगे, कैसे आ जाएंगी, अगर हम एक साथ लिखना चाहें थोड़ा दिमाग लगेगा, चलिए पूरा लिख देते हैं, A square A square sine square theta plus A square cos square theta plus B square cos square theta plus B square sine square theta plus बराबर क्या हो जाएगा, सी बराबर आ जाएगा C square plus D square. ठीक, देखिए इसको हम ए को कॉमन करेंगे तो क्या आ जाएगा, ए स्क्वायर कॉमन आएगा, sine square theta plus cos square theta plus B square, B square को कॉमन करेंगे तो क्या आएगा, cos square theta plus sine square theta बराबर C square plus D square. ठीक, देखिए मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, क्या बताया था कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है, तो ये वन हो जाएगा तो क्या आ जाएगा, A square plus B square बराबर C square plus D square. आपसे जो पूछा था डी पूछा था, डी डी की वैल्यू पूछी थी हमने, इसको पूरा क्या मान लिया था, इस वाली पूरी वैल्यू को क्या मान लिया था, डी। तो कैसे निकालेंगे, A square plus B square minus C square और अंडर रूट लेंगे तभी तो डी पता चलेगा, वरना डी स्क्वायर की वैल्यू मिलेगी। तो ये ये वाली जो एंट्री है ये याद रखना। कैसे याद रखेंगे, इसको याद क्यों रखेंगे, जब आपसे डायरेक्ट ही पूछेगा तो आप क्या करना, जो इसकी कोफिशिएंट है, जो इसकी वैल्यू है, जैसे ए की वैल्यू कुछ दिया होगा, जैसे फाइव दिया होगा या थ्री दिया होगा, तो आपको, और ये मान लो टू दिया होगा, तो आपको ऐसे आंसर निकालना होगा, आपको निकालना होगा, आप डायरेक्ट रखिए। जैसे मान लो दे दिया, मैंने दे दिया, जैसे वैल्यू दे दी है फाइव की, ए की वैल्यू फाइव दे दी, तो यहाँ पे कैसे निकालेंगे कि फाइव का स्क्वायर यानी कि ट्वेंटी फाइव और थ्री का स्क्वायर यानी कि नाइन और माइनस सी मैंने क्या दिया है टू दिया यानी कि सिक्स, तो आपका क्या आ जाएगा ट्वेंटी एट आ जाएगा। ऐसे अंडर रूट ट्वेंटी एट ऐसे वैल्यू मतलब मैं बता रहा हूँ निकालेंगे, इसलिए आपको ये वैल्यू याद रखनी पड़ेगी, इसको अपने नोट्स में लिख लीजिएगा। ठीक है, अगर ये पूछता है तो ऐसा होता है। ठीक है, ये याद रखिएगा, ठीक है। ये आपका भी फाउंडेशन चल रहा है या फिर आपका बेसिक क्लास चल रही है, इसलिए आपको सभी प्रॉपर नोट्स बना के लिखनी है जिससे आप बार बार रिवाइज कर सकें और आपको याद रहे। चलिए अब आगे चलते हैं। हाँ, ये वाला क्वेश्चन आपको कराना था। देखिए ये क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है, आई थिंक ये ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइनटीन पूछा गया था, 2019 में पूछा गया था एसएससी के सीजीएल प्री में, ठीक है। कैसे करेंगे, देखिए हमको दिया हुआ के बराबर ये और के बराबर ये, के बराबर, के बराबर वैल्यू क्या दी हुई है, one minus sine alpha into one minus sine beta into one minus sine gamma और बराबर one plus sine alpha one plus sine beta one plus sine gamma है। अब मुझे के की वैल्यू लिखनी, देखिए के बराबर ही आपको क्या दिया हुआ, one minus sine alpha one minus sine beta one minus sine gamma, और के ही बराबर आपको क्या दिया हुआ है, one plus sine alpha one plus sine beta one minus sine one plus sine gamma. क्या हम इनको इंटू करा सकते हैं? हाँ, क्यों नहीं। के स्क्वायर बराबर क्या आ जाएगा, one minus sine square alpha one minus sine square beta और one minus sine square gamma. हमने क्या किया, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को इंटू करा दिया, मल्टीप्लाई करा दिया, तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा के स्क्वायर बराबर one minus sine square theta, यहाँ से निकालेंगे, देख लेना साइन स्क्वायर हमने बताया था अभी आपको, sine sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन। तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा को, कॉस स्क्वायर थीटा को क्या लिख सकते हैं, one minus sine square alpha, ठीक है। क्या लिख सकते हैं, cos square alpha cos square beta cos square gamma, ठीक, ऐसे लिख सकते हैं। के स्क्वायर दिया है यानी कि के की वैल्यू हमारे पास क्या मिल जाएगी, के बराबर जब इसको अंडर रूट करेंगे तो क्या आ जाएगा, cos alpha cos beta cos gamma, ठीक है। ये हमें वैल्यू इसकी पता चल गई, ठीक। ऐसे सॉल्व होगा, आप लोग देख लीजिएगा, दोबारा समझ लीजिएगा, ठीक है। चलिए समझ में आएगा। बस हमने क्या किया, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि ये के बराबर ही दिया होता minus sine alpha minus sine beta minus sine gamma, और उसके ही बराबर दिया होता one plus sine alpha one plus sine beta one plus sine gamma, ठीक है। समझ गए होंगे। आगे चलते हैं। ये वाला क्वेश्चन तो मैंने भी करा दिया है, नहीं ये वाला नहीं कराया था, ये वाला कराया था, अभी ये वाला बाकी है।
देखिए वैसे ही सॉल्व होगा सेम। अगर वैल्यू रखना चाहेंगे तो वैल्यू रख देंगे। 129 ये वाला कराया था, क्या करेंगे देखिए हम इस ये वाला क्वेश्चन हम डायरेक्ट करना चाहते हैं, कैसे करेंगे, पाँच बारह तेरह ले लेंगे, ठीक है। तो ये थीटा है, साइन थीटा की वैल्यू यहाँ क्या रखेंगे, साइन थीटा की रखेंगे पाँच बटे तेरह, लंब बटे क्या होता है कर्ण, यानी कि आधार बटे sorry perpendicular upon perpendicular upon hypotenuse. Cos theta क्या होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो क्या आ गया सेवनटीन बाई थर्टीन। देखिए ये आ गया, अगर ये आ गया है तो बस वैल्यू अब रख दीजिए सीधा, साइन थीटा की वैल्यू क्या है ली मैंने फाइव अपॉन थर्टीन, और आ, क्या नाम है कॉस थीटा के क्या लिए ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, यानी कि ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी और ये वन सिक्सटी नाइन आंसर आ गया, ठीक है। समझ गए। जब आप करने लगेंगे वैसे जैसे मैंने तरीका बताया था वैसे अब आप ये अपग्रेड वर्जन से करने लगेंगे जो भी तरीके, तो आपका टाइम भी बचेगा और क्वेश्चन जल्दी भी सॉल्व होगा, ठीक है। तो आप हम हमारे हिसाब से तो आप देख के सॉल्व कर सकते हैं, बस एक बार आपको ये दिमाग में एक पिक्चर बनानी होगी, पाँच परपेंडिकुलर हो जाएगा, बेस हो जाएगा ट्वेल्व और हाइपोटेनियस थर्टीन, यानी कि ट्वेल्व अपॉन ये और उसके बाद into sixteen upon one sixty nine, ठीक है। ये क्वेश्चन ये देखिए दूसरे अलग टाइप का क्वेश्चन है, ये उस आइडेंटिटी से नहीं होगा, ये इसको सॉल्व करना पड़ता है। लेकिन मैंने ये क्वेश्चन इसलिए डाला है क्योंकि अगर पेपर टफ आता है तो आप समझें और इसको कर सकें। पेपर अगर टफ आता है तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत कठिन नहीं, बस समझना होगा, बहुत हल्का समझना होगा। इस टाइप का ये अपने टाइप का यूनिक क्वेश्चन है, इनको ऐसे ही सॉल्व करते हैं जैसे हम बताएंगे, देखना कैसे सॉल्व करते हैं। एक बार अपने टाइप अपनी तरफ से कुछ भी करने की कोशिश करिए जिससे आपको थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट मिले कि हाँ पढ़ रहे हैं, कुछ इंप्रूवमेंट हो रहा है, थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करिए। समझने की कोशिश देखिए ये करना होता है आपको, बस क्वेश्चन पहली बात तो ये ध्यान रखना, कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले देख लीजिए उससे आपसे पूछा क्या है, पूछा क्या है आपसे। देख आप देख रहे हैं कि आपको M square plus N square plus cos square, आप कुछ नहीं समझ में आया तो इतना तो समझ में आना चाहिए कि इस वाली चीज़ का स्क्वायर किया गया है, इतना तो समझ में आना चाहिए। देखिए क्वेश्चन कभी भी आपको दिया, अगर आप सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन देख रहे हैं जो उसने गिवन दिया है, अगर गिवन चीज़ें देख रहे हैं तो नहीं समझ पाएंगे क्या करना है हमको। जो आपसे पूछ रहा है वो चीज़ें जरूर ध्यान दीजिए, तभी आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। जो फ्रेशर है उनको ये बात बहुत अच्छे से दिमाग में बिठा लेनी चाहिए, आगे जाके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। इसलिए जो एक्सपीरियंसड है बच्चे उनको तो बता रहे हैं वो कर, करें इस तरह, समझें सीखें कैसे क्या होता है, ठीक है। देखिए क्या करना होगा हमें, तो पहली बार इसकी वैल्यू यहाँ पे लिखेंगे, क्या लिखेंगे इसको हम क्या ऐसे लिख सकते हैं, कॉस अल्फा बराबर एम कॉस बीटा, ठीक, इसको लिख दिया। इसको भी ऐसे लिख लें क्या, कॉस अल्फा बराबर एन sine beta, ठीक। अब जरा इसका स्क्वायर कर देते हैं, स्क्वायर कर देंगे तो क्या आएगा, cos square alpha m square cos square beta. इसकी वैल्यू स्क्वायर कर देंगे तो क्या आ जाएगा, कॉस स्क्वायर अल्फा बराबर एन स्क्वायर और साइन स्क्वायर बीटा। देखिए ये दोनों वैल्यू बराबर हैं, तो क्या हम इस कॉस स्क्वायर की वैल्यू यहाँ पे रख सकते हैं? हाँ रख सकते हैं, रखिए। ये जो फर्स्ट वाली इक्वेशन है इससे हम सेकंड वाली इक्वेशन में कॉस स्क्वायर की वैल्यू रख सकते हैं। इसमें कॉस स्क्वायर की वैल्यू क्या रखी दी हुई है, m square cos square beta, m square cos square beta बराबर n square sine square beta. जरा इसको चेंज कर लेते हैं, किसको, क्योंकि हमसे देखो कॉस स्क्वायर बीटा तो मिल गया, अब हमें लोग को यही ध्यान देना होता है कि हमें कॉस स्क्वायर बीटा मिल गया लेकिन उधर कॉस स्क्वायर बीटा नहीं मिला, तो हमें कॉस स्क्वायर बीटा बनाना पड़ेगा। कैसे, m square cos square beta और इसको हम क्या लिख सकते हैं, n square one minus cos square beta, ठीक। आप कैसे सॉल्व करेंगे, देखो m square cos square beta और n square minus n square cos square beta. अब क्या करेंगे, इस माइनस वाले n square cos square beta को इस साइड ले आएँगे, तो कहाँ कैसे लाएँगे देखना, यहाँ पे m square cos square beta plus n square cos square beta बराबर क्या आ जाएगा, एन स्क्वायर। तो अगर हम cos square cos square beta को कॉमन कर लें तो क्या आएगा, m square plus n square cos square beta बराबर एन स्क्वायर। देखिए आ गया, आ गया। चलिए देखिए समझ गए होंगे आप लोग, हमसे पूछा भी यही था क्या, m square plus cos square beta बराबर एन स्क्वायर, ये अपना आंसर आ गया, क्या होगा, एन स्क्वायर, ठीक है। देखिए इस टाइप का मैंने एक क्वेश्चन करा दिया है, आपको जो भी और भी क्वेश्चन हो उस टाइप के करते रहिएगा। चलिए हम लोग अब आप, आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे, आप लोग एक बार फिर से देख लेना, फिर से देख लेना ये वाले क्वेश्चंस, और आपको जो भी नोट्स बनाने हो उसकी नोट्स बना लीजिएगा। चलिए धन्यवाद क्लास, थैंक यू।